delhi के अंदर एमसीडी चुनाव में पंद्रह साल से भारतीय जनता पार्टी ने जो कूड़ा फैलाया था, उस राजनीति को delhi के लोगों ने इस चुनाव में साफ करने का निर्णय लिया है। मैं delhi के लोगों को तहे दिल से बधाई देना चाहता हूं कि उन्होंने पंद्रह साल से भारतीय जनता पार्टी की राजनीति के कूड़े को उखाड़ करके फेंका है और delhi के अंदर arvindkejriwal जी के नेतृत्व में एमसीडी में भी काम करने की जिम्मेदारी आम आदमी पार्टी को सौंपी है। पंद्रह साल से भारतीय जनता पार्टी को delhi के लोगों ने मौका दिया, लेकिन बार बार delhi के लोगों को धोखा मिला। इस चुनाव में भारतीय जनता पार्टी गंदी राजनीति के माध्यम से इस चुनाव को जीतने की कोशिश कर रही थी। तमाम तरह के झूठे आरोप प्रत्यारोप आम आदमी पार्टी के ऊपर लगा करके भारतीय जनता पार्टी सोच रही थी कि शायद हम किसी तरह से इसी तीन तिकड़म से चुनाव जीत जाएंगे। मार्च में जो चुनाव होना था उस चुनाव को भारतीय जनता पार्टी ने टाला। उस समय भी चुनाव हार रही थी भाजपा। इस समय फिर गुजरात के साथ चुनाव कराने का निर्णय लिया कि शायद arvindkejriwal गुजरात में बिजी रहेंगे, इसलिए हम चुनाव जीत जाएंगे। लेकिन मैं delhi के लोगों को तहे दिल से बधाई देना चाहता हूं, उनको सलाम करना चाहता हूं कि उन्होंने इन सारे तिकड़म को फेल करते हुए delhi के अंदर ये ऐतिहासिक फैसला दिया है। delhi के अंदर भारतीय जनता पार्टी को विदा करने का फैसला दिया है। अब तक बहुत सारे लोग इस बात को कहते थे, खासतौर से भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता, कि आम आदमी पार्टी वहीं जीतती है जहां Congress की सरकार होती है। लेकिन delhi के नगर निगम चुनाव में पंद्रह साल से भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी और भाजपा की सरकार को delhi के लोगों ने उखाड़ करके फेंका है और arvindkejriwal को मौका दिया है। ये इस बात का संकेत दे रहा है कि इस देश के लोग काम की राजनीति को पसंद कर रहे हैं। लोग ऐसी राजनीति चाहते हैं जो सरकार आए और लोगों के लिए काम करे। काम की राजनीति को, ईमानदारी की राजनीति को लोग पसंद कर रहे हैं, क्योंकि लोगों के मन में ये बैठ गया था कि पंद्रह साल में भाजपा ने एमसीडी में जितना भ्रष्टाचार किया है उसे साफ करना जरूरी है, तभी एमसीडी में सुधार होगा, delhi की साफ सफाई होगी। तो ये एक ऐतिहासिक फैसला है और ये संदेश है देश को कि चाहे भाजपा और चाहे Congress हो, अगर जनता के लिए काम नहीं करेंगे, अगर भ्रष्टाचार में डूबेंगे तो बदलाव लोग करेंगे। और arvindkejriwal आम आदमी पार्टी को लोग उसके विकल्प के रूप में देख रहे हैं। इस चुनाव ने एक बड़ा संकेत दिया है।
सर, इतना क्लोज कॉन्टेस्ट लग रहा था।
नहीं, कंटेस्ट तो क्लोज था क्योंकि पंद्रह साल से उन्होंने पूरी ताकत लगाई थी, कोई ऐसा हथकंडा नहीं था। पहले चुनाव टाला, फिर गुजरात के साथ चुनाव कराया, फिर देश भर से मुख्यमंत्री आए, सारे केंद्रीय मंत्री आए, लेकिन सारे तीन तिकड़म को दिल्ली के लोगों ने फेल किया है और ये संदेश दिया है कि भाजपा भी भ्रष्टाचार करेगी, अगर काम नहीं करेगी उसे भी उखाड़ करके फेंकेंगे और आम आदमी पार्टी को लाएंगे।
सर, आप नॉर्थ ईस्ट दिल्ली से आते हैं, वहाँ की जो मुस्लिम बहुल इलाके हैं वहाँ देखने को मिल रहा है कि मुस्लिमों से इस बार उस तरह का रिस्पांस नहीं मिला वोटों के मामले में, तो क्या आपको लगता है कि जो स्टैंड है आम आदमी पार्टी के, उसकी वजह से थोड़ा नुकसान हुआ है वहाँ पर?
अभी total seat wise seat report आने के बाद हम एनालिसिस करेंगे और उसके रिपोर्ट के आधार पर ही फिर हम आगे की बात प्लान करेंगे।
सर, मेयर कैंडिडेट पे कुछ अभी डिस्कशन है?
अभी परिणाम आ रहे हैं, अभी सभी लोग उत्साहित हैं और सब लोगों के साथ बैठ करके मिलकर उसका निर्णय लें।
सर, इतनी क्लोज जो फाइट हुई है, आपको लगता है कहीं ऐसा कोई तोड़फोड़ की कोशिश तो नहीं करेगी bjp, उसको रोकने के लिए आप कुछ सोच रहे हैं?
bjp bjp ने सारे तीन तिकड़म किए, सारे तिकड़म तो किए। चुनाव पहले टाला उन्होंने, उसके बाद जो है फर्जी जो है फर्जी भ्रष्टाचार के जो है आरोप लगा करके गाली गलौज किया, उसके बाद उन्होंने फिर गुजरात के समय चुनाव कराया। तो सारा तिकड़म तो उन्होंने किया है, जनता ने फेल किया है। आगे भी bjp का तिकड़म फेल करेंगे।
परिसीमन का भी कुछ असर देख रहे हैं सर?
वो अलग अलग अभी कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज डिपेंड करता है। ओवरऑल इसको लेकर के अभी कुछ कहना थोड़ा जल्दबाजी होगा।